हलो एवरिवन तोड़े वी आर डूइंग वक्षिक नमबर 5 चैप्टर नमबर 6 अल्रेटी गोईंग कुश्चिन नमबर 1 एड़ दा फॉलिंग मॉनोमियन्स इन मॉनोमियन्स को हमें एड़ करना है कुश्चिन हमें दिया होगा है 3x, 5x and 2x बचे इसमें देखिए सभी में variable जोगा x common है तो अब हम इन तीनों को add कर देते हैं क्या बन जाएगा 3x 5x and 2x तो हमारे पस जो common variable याद हम सीधा ऐसे लिख देते हैं 3x और 5x कितने हो गए 10x and 2x टोटल कितने बन गए हमारे पस 10x यह answer हो गए अब next question बचे जिसके आगे कोई number नहीं लिखा होता तो उसको हम अपनी मर्जी से आगे 1 लगा सकते हैं तो यह 1a इसको consider करेंगे और आगे यह है minus 7a और एक चीज़ मैं आपको और बता देती हूँ जिनके आगे plus sign होता है उसका मतलब वो numbers आपके पास अपने है और जिनके आगे minus का sign होता है उसका मतलब वो आपने देने है तो यह आप positive numbers और negative numbers मान कर चलेंगे तो यह आपका positive number है और यह negative number है positive number आपके अपने है और negative number आपने देने होते हैं तो अब हम क्या करते हैं? इन सब को प्लस करते हैं 5A प्लस 1A और माइनस 7A तो पहले तो जो हमारे पास अपने नंबर है उन दोनों को एड़ कर देते हैं 5A और 1A कितना हो जाता है? 6A और देने कितने हैं आपने? 7A तो इसका मतलब आपने ज्यादा देने है 6A आपके पास है और 7A आपने देने है तो इसका मतलब 1A आपने अभी भी देना बागी है तो इसका अंसर तो क्या ही आएगा? माइनस 1A माइनस 1A क्या होता है? माइनस A ही बोलके इसके आगे फिर 1 लगाने की जरूरत नहीं है और इसको मैंने थोड़ा सा दूसरे तरीके से लिखने में तो अब हमने क्या करना है? 5A प्लस 1A माइनस 7A तो इसमें से मैंने A कॉमन ले लिया क्योंकि A सभी महीं था तो A मैंने कॉमन ले लिया अब सिर्फ नंबर्स को ही हम स्वाल करते है तो यहाँ पर 5 बच जाएगा और यहाँ पर 1 बच जाएगा और यहाँ पर 7 बच जाएगा A मैंने तीनों में से बाहर ले लिया तो positive numbers को इकठा कर दी है 5 plus 1 6 और minus का 7 तो अब आपके पास जो देने वाले number थे वो ज्यादा था तो कितना minus 1 अभी भी आपने देना है तो इसका मतलब इसका answer कितना हो जाएगा minus का A minus 1 A means minus A ठीक है अब question number next में आपके next देखते है 2 A B C minus A B C अब इसमें कोई भी number नहीं है तो 1 हम अपनी दरह से लगा देते हैं and 5 A B अब इन तीनों को हमने add करना है I think यहाँ C B होगा यहाँ C B है तो तीनों में ही common number A B C है तो अब हमने क्या करना है बचे हम सबसे पहले क्या करते हैं पहले जो positive numbers है उनको इकठा लिखते हैं तो positive number एक तो यह positive है और एक यह positive है इनको पहले इकठा कर देते हैं 2 A B C plus 5 A B C और minus हम पीछे बाद में last में लिखते है minus 1 A B C तो अब क्या होगा अब तीनों में A B C common है तो इसको मैंने बाहर लिखते हैं तो और बागी क्या रह जाएगा यहाँ क्या बचेगा 2 यहाँ लिख दिया मैंने यहाँ क्या बचा 5 और यहाँ क्या बच गया 1 अब हम इसको solve कर देते हैं क्या बच गया 2 plus 5 कितना होता है 7 और minus 1 कितना रह गया 6 A B C कितने हो गए 6 A B C इसका answer हो जाएगा और यह next question 2 X Y यह question में numbering में थोड़ी सी गड़बड हो गए 2 minus 2 X Y plus 7 X Y 15 X Y minus 10 X Y X Y minus X Y बहुत सारे number add subject हो गए है तो इसमें भी हम क्या करेंगे सबसे पहले positive numbers को इकठा कर लेके हैं यह positive number यहाँ आ गया यह positive number यहाँ आ गया और इसके बाद यह positive number इसका कि कोई नहीं था तो मैंने 1 अपनी तरफ से लड़ा गया और कोई भी positive नहीं है इसके बाद हम negative लेते हैं यह negative number अब negative की बारी आ जाएगी यह यहाँ आ गया और यह negative number यहाँ आ गया और यह भी negative number यहाँ गया अब हम positive को plus कर देते हैं 7 plus 15 22 22 and 1 23 तो positive number हमारे पास 23 आ गए और negative number कितने है 2 and 10 12 12 and 1 13 तो 13 हमारे पास negative number है तो 23 तो आपके पास अपने 13 आपने अभी भी देने है तो 10 xy आपके पास अभी भी बच जाएंगे आपके अपने नमबर बच जाएंगे और next f part e part ये भी हम ऐसी solve करेंगे तो पहले हम क्या करते हैं जिन number किया के कुछ नहीं लिखा हुआ उसके आपके 1 लगा लेते हैं और positive numbers को इकठा कर लेते हैं 1 a plus 6 a plus 5 c अब negative की बारी sorry चलो ये भी हम आगे करेंगे minus 2 b and minus 2 c बचे अब देखिए इसमें variables अलग लगा गए a भी आया बी भी आया और c भी आया तो हम क्या करते हैं पहले a a वाले numbers को add कर लेते हैं ये क्या बनीगा 1 a plus 6 a total कितने हो गए 7 a चीक है अब b तो only one e है और वो भी negative है इसको हम as it is लिख देते है minus के 2 b और c कितने है एक plus का है plus 5 c है और minus 2 c है तो ये आपके पास positive number ज़्यादा है negative कम है तो आपके पास 5 आपके पास अपने है 2 अभी आपने देने है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा ये मैं आपको दुबारा से एक form में दुबारा लिख देती हूँ minus 2 c तो उसक्या बन जाएगा 7 a minus 2 b plus 3 c 5 c में से 2 c minus कर देंगे तो ये आपके पास 3 c आ जाएगा ठीक है और f part इसमें भी आपने a a कोई कठा कर देना है 3 a minus 5 a ये हो गया और उसकी बाद plus 4 b इसके आपके कोई sign नहीं था ये हमने अपनी तरफ से plus लगा लिया plus 4 b और plus 10 b ये इकठे कर दिया हमने और फिर उसके बाद बस a और b ही है इसमें ठीक है तो अब हम क्या करते है 3 a positive है और 5 a negative है तो ये क्या बन जाएगे minus 2 a बच जाएगे और ऐसे ही 4 b plus 10 b कितने हो जाएगे 4 और प्लस 14 b हो जाएगे और ये अभी भी मुझे कुछ यहां रह गया 3 a आ गया और 5 a आ गया 4 b आ गया और 10 b आ गया अच्छा है ये minus का 6 ये अभी भी बचा हुए minus 6 a और एड करते हैं हम इसको yes तो ये हमारे पास minus के 11 और प्लस के 3 ये बचेंगे minus 11 a और plus 3 a minus के 8 a और b कितने रह गया है हमारे पास 4 b आ गया 2 b भी रह गया है ये minus 2 b और लिखेंगे यहाँ पर 4 b और 10 b 14 b 14 b में से 2 b माइनस करतेंगे तो क्या हो जाएंगा 12 b minus के 8 a plus 12 b ये आपके पास आंसर हो जाएगा तो आप मैं आपको दुबारा से फिर से करके दिखाते हूँ पर थोड़ा सा confusion हो गया था पहले हम a वाले लिखते है 3 a minus 6 a and minus के 5 a ठीक है और अब हम लिखते है plus 4 b minus 2 b and plus 10 b ये equation बन जाएगे हमारे पास ठीक है तो अब क्या हो जाएगा 3 a minus ये दोनो minus की है negative number है 3 a minus 11 है और ये बनिया हमारे पास 4 b और 10 b 14 b minus 2 b तो ये हमारे पास क्या जाएगे minus की 8 a plus 12 b ये आपके पास आनसर आजाएगा ओके थैंक यू ये question आप लोग अपनी copy में complete करोगे